वेल्कम टू हिंदी क्लास सभी को मेरा नमस्कार मेरा नाम टी रजिता है मैं सिदिपेट जिले के मुलगु मंडल के जी बीवी में हिंदी सियार्टी के रूप में काम कर रही हूं ऐसे हो बच्चो सब कुशल है ना कर हम रमजान पाट पड़े थे ना आज उस पाट को आगे बढ़ाएंगे रमजान रमजान मुसल्मानों का त्योहार है जिस तरह हिंदू बदकम्मा को महत्वपून से मनाते है ना उसी तरह मुसल्मान रमजान को मनाते है चलो बच्चो चान के निकनने से शुरू होता है। रमजान का चान निकनने पर इसकी सूचना विविद प्रकार से दे जाती है। रमजान माजकी सूचना मिलते ही अंटे रमजान एक सूचना अंडगाने मुसलमान पेनजेस्थूरों वालों रोजा की तैयारियों में लग जते हैं। रोजा यानी उपवास हे, रोजा का अर्थ क्या है बच्चों? उपवास, तेलोगुलो मनम अंटू उँटांगा दा उपवास मनी रोजा का अर्थ उपवास हे, वो महिनाबर रोजा रत्ते हैं हे, रम्जान पूर्त्ती निलागा वल्लू उपवास दीक्षल नेदी जर्गुतु उँटू उँटू दि, एविदंगा नहीते एकिंदुगुलो कूड श्रावना मासमलो, प्रत्य कमेन अट्मिटे पंडगल समयाललो, पुवास दीक्षल उँटारो, अदेविदंगा मुसल्मान कूडा, उपवास दीक्षलो, रम्जा नेललो, नेला पूर्त उँटू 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 साहरी के बाज से उपवास आरंब होता है, जब साहरी कतम होता है तब उपवास आरंब होता है, रोजा आरंब होता है, साहरी पूर्तावगाने उपवास दिक्षाने दी प्रारंबम आउतुंदी उपवास में पाने तक पीना मना है उपवास में कुछ काना नही पीना नही के पानी भी पीना तक मना है अंटे उपवास दिख्षलों उन्ण पुडु कलेईसम वाल्लु मंचिनीदु तरागडाने की फूड वीलु लेदु मनम् मामूलुगा उपवास दिक्षल चेस्थून अप्र अलपाहाराने पनलनु पालन तीसकुंटू उन्टाम। काने मुसल्मान मात्रमू उपवास दिक्षल चेसेट अप्डू कलेईसमु अंचिनेलु पुडा दरागणार की वीलु लेदू इस तरह रोजा रककर दैनिक कार्य करते हुए मनको अल्ला की इबाधत में लगाना रमजान का मुख्य उद्देशू इसी तरह रोजा रककर उपवास दिक्षल右ंडू कुंटू दैनिक कार्य करते हुए अंटे वाला रोजुवारी कार्यालु चेस्तु हुने मनको अल्लाह की इबादत में लगाना अंटे मनसनु आ देवुडी पैने लग्मम चेडमें रमजानियोक का मुख्या उद्देशु। रोजा रखने से मनुष्यु स्वास्त वा चुस्तु बना रहता है। आत्मानुष्यासन आदिक गुनु विकसित होते हैं। जिससे मानवतावा सामाजिकता की भावनाये बढ़ती है। इसा अल्लाह की दुख दर्दों का अनुबव किया जाता है। करीबूं की दुख दर्द अनुभव किया जाता है एंटे पेदवाल युक का कष्ठालू बादलू पुड़ा विलकवार्दम होतों ताही और उनकी सहायता की जाती है और वल्ला को सहायाने गुड़ा चेर से गुनव लक्षनालनी विललो वस्तों ताही एंटे रोजा रतने मेंशे मनुशु स्वास्त रहता है आरोग्यंगा उन्टाडू आत्मनियंत्रन आत्ममिश्वास की विकसित होता है और सामाजिकता मानवता की भावनाय बढ़ती है और गरीबों की दुख दर्दों को समझ सकते हैं और उनकी सहायता भी कर सकता है यह रमजान का मुख्य अच्छो समझ में आया पार्ट सभी को कल फिर मिलेंगे धन्यवाद